Warm welcome to my channel. Well दोस्तों, आज हम वीडियो में बात करने वाले हैं SWISS MILITARY CONSUMER के जो राइट्स शेयर है उसके बारे में। सो दोस्तों, इससे पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जहां पे मैंने आपको बताया था कि राइट्स का क्या प्रोसेस है, एंड साथ ही मैंने ये आपको बताया था कि कुछ ही दिन में अगर आपने रिकॉर्ड डेट से पहले शेयर्स लेके रखे हुए थे, आप राइट्स के लिए एलिजिबल हो, तो आपके अकाउंट में S W I S S M hyphen R E, इसका मतलब है राइट्स एंटाइटलमेंट, इस नाम का एक शेयर क्रेडिट हो गया होगा। वन इस टू वन का रेशियो था, तो जितना भी शेयर्स आपके पास रखा हुआ था उतना ही राइट्स एंटाइटलमेंट भी कंपनी की तरफ से आपको दिया गया है। इस पर अगर डिटेल वीडियो देखना है तो आप जाके पुराने वीडियो को चेक कर सकते हैं, तो मैं सेम चीज़ को दोबारा रिपीट नहीं करूंगा, अदरवाइज वीडियो बेकार में लंबा हो जाएगा। चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले ताकि ऐसे ही रिलेटेबल कंटेंट आपको मिलते रहे, एंड बेल आइकन को भी प्रेस करके रखें ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो का नोटिफिकेशन आप मिस ना करो। अभी दोस्तों यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि मैंने आपको बताया था कि साढ़े चार रुपये के भाव पे आपको मिलेगा शेयर्स अप्लाई करने के लिए, एंड अगर आपको राइट्स मिला है तो वो शेयर आपको दिया भी जाएगा। तो एक अच्छा खासा फ़ायदा है, जहाँ पंद्रह रुपये का मार्केट प्राइस चल रहा है वहाँ साढ़े चार रुपये पे आपको मिल रहा है। मैंने उस दिन के पहले वाले वीडियो में आपको कवर करके बताया था कि मेरे पास SWISS MILITARY के चार सौ शेयर्स रखे हुए हैं, अट्ठाईस रुपये के भाव पे अभी पंद्रह रुपये का भाव चल रहा है। ऑब्वियसली फिफ्टी परसेंट मेरा यहाँ पे लॉस चल रहा है, लेकिन फिर भी मेरा ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं है, ग्यारह हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, तो मैंने इसको जस्ट ऐसे ही छोड़ दिया है। अभी मुझे फ़ायदा ये हो रहा है कि अभी कंपनी ने जब राइट्स का अनाउंसमेंट किया है, राइट्स के अनाउंसमेंट के चलते यहाँ पे ये हुआ है कि आप देख सकते हो कि मुझे जितना SWISS MILITARY के चार सौ शेयर्स मेरे पास रिकॉर्ड डेट तक रखे थे, उतने ही राइट्स मुझे कंपनी की तरफ से दिए गए हैं, दैट इज़ फोर हंड्रेड शेयर्स साढ़े चार रुपये के भाव पे मुझे लेने का मौका मिलेगा। इसका मतलब क्या होता है कि अगर मैं इनको अप्लाई करता हूं तो मुझे एटीन हंड्रेड के आसपास पे करना होगा। मैंने ऑलरेडी ग्यारह हज़ार दिया है तो मेरा टोटल बन जाता है तेरह हज़ार, एंड एवरेज मेरा निकल के आ जाएगा फिफ्टीन, अभी करंट मार्केट प्राइस है, लेकिन ट्वेंटी एट का मेरा होल्डिंग है, फोर, के प्राइस पे मैं लूँगा, लगभग लगभग पकड़ के चलिए पंद्रह से सोलह रुपये मेरा एवरेज बनेगा। तो जो मेरा मार्केट अभी प्राइस चल रहा है उसी मार्केट प्राइस के आसपास मेरा एवरेज आ जाएगा। तो कहीं ना कहीं मेरे लिए तो डेफिनेटली फ़ायदा है, मैं हंड्रेड परसेंट यहाँ अप्लाई करने वाला हूँ। लेकिन यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत लोगों ने मुझे पूछा है कि इस पे हमको करना क्या है। सो दोस्तों मैंने सिंपल तीन यहाँ पे केस आपके लिए बना के आ, सामने डिस्प्ले कर दिया है। ये तीनों केस हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे तो आपको भी एक आइडिया मिल जाएगा कि इसमें अभी करना क्या है, ठीक है। तो सबसे पहला अगर हम केस की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे सिंपल चीज़ है, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, मैं इसको थोड़ा सा हाइड कर देता हूँ। आम, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे क्या है, सबसे पहला केस अगर हम समझे तो पहला केस हमारा ये है कि if you are a share holder and got R E shares. इसका मतलब क्या है कि आपने रिकॉर्ड डेट तक शेयर्स होल्ड करके रखे हुए थे, आपके डीमैट अकाउंट में शेयर्स थे एंड आप राइट्स के लिए एंटाइटल्ड हो गए, एंड आपको वो जो चार सौ शेयर्स थे जो मैंने पिछले स्क्रीन में आपको दिखाया, इसी तरह से कुछ लगभग आपको शेयर्स अपने डीमैट अकाउंट में नजर आ रहे हैं। लेकिन आपको क्या है कि आपको अप्लाई नहीं करना है। सो दोस्तों अगर आपको अप्लाई बिल्कुल नहीं करना है तो सबसे पहला स्टेप आपको ये करना है, सिंपल आपको जाना है, जैसे ही नौ पंद्रह के बाद मार्केट ओपन होता है, वो आर ई के जो शेयर्स है इसको आप सिंपल जैसे नॉर्मल सेल करते हो आप शेयर्स, उसी तरह से आपको ये आर ई के शेयर्स मार्केट पे बेच देने हैं।
जो भी प्रीमियम प्राइस है, दो रुपया, तीन रुपया का प्राइस या फिर एक रुपया, आधा आधा रुपया, पचास पैसा, साठ पैसा, जो भी वैल्यू हो, जो भी प्रीमियम पे ये ट्रेड कर रहा हो, वो आपका स्ट्रेट फॉरवर्ड प्रॉफिट हो जाएगा। मान के चलते हैं यहाँ पे जो लिस्टिंग प्रीमियम है वो दो रुपया का हो गया। तो अगर दो रुपया पे ये लिस्ट होता है तो आपको क्लियर कट यहाँ पे चार सौ इंटू दो, आठ सौ रुपया का फ़ायदा हो जाएगा। तो अगर आपके पास शेयर्स है, आपको आर ई मिले हैं, लेकिन आपको और पैसे नहीं डालने कंपनी में, आप सिंपली इसको आर ई को ओपन मार्केट में बेच सकते हो। ये तो आपके लिए पहला केस हो गया। दूसरा केस बिल्कुल सिमिलर है, आपको शेयर्स मिले हैं, आपको आर ई मिले आपको अप्लाई करना है, जो कि मेरा कंडीशन है। तो मैं यहाँ क्या करने वाला हूँ, मैं वो जो साढ़े चार रुपये है वो मैं पे करूँगा अपने डीमैट अकाउंट से या फिर अपने एस अकाउंट से, जिस तरह से आप आईपीओ अप्लाई करते हो। आपको अकाउंट में जाना है, जितने शेयर्स आप, आपके पास है, आप चाहो तो ज़्यादा भी एक्स्ट्रा के लिए भी अप्लाई कर सकते हो। अगर कंपनी को लगा कि ज़्यादा लोगों ने पार्टिसिपेट नहीं किया तो कंपनी रीडिस्ट्रीब्यूट भी करती है, तो हो सकता है कि आपको एक्स्ट्रा शेयर्स भी एलोकेट हो जाए। तो आपको क्या करना है, आपको सिंपल वो साढ़े चार रुपये पर शेयर आपको पे करना है एंड then IPO का जैसा विंडो होता है आपको वेट करना है जब तक इसका विंडो ओपन है। जनरली इसमें दो हफ्ते तीन हफ्ते तक का टाइम लगता है। उसके बाद जब भी एलोकेशन का कंपनी अपना सेटलमेंट करती है आपको वो शेयर्स एलोकेट हो जाएंगे। जितने आपको राइट्स मिले हैं उतने तो हंड्रेड परसेंट आपको मिलेंगे। लाइक फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर मैं अप्लाई करता हूँ चार सौ शेयर्स तो मुझे डेफिनेटली मिलेंगे, उसके अलावा एक्स्ट्रा जो मैं अप्लाई करता हूँ उस पर भी मुझे कुछ मिल सकता है। तो मैं सेकंड कैटेगरी में हूँ, मैं कुछ मैं डेफिनेटली चार सौ तो टेंडर करने वाला हूँ, मैं थोड़ा सा ज़्यादा भी यहाँ पे करने वाला हूँ। अब जो तीसरा है सेक्शन, ये थोड़ा सा ट्रिकी मामला है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये आपको समझना है, ये थोड़ा सा रिस्की भी है। यहाँ क्लियरली मैंने मेंशन किया if you are not a share holder but you want to apply. तो आप शेयर होल्डर नहीं हो, आपके पास SWISS MILITARY के शेयर्स नहीं थे, लेकिन अभी आपको लग रहा है यार ये तो मेरा मिस हो गया, साढ़े चार रुपये के भाव पे जो पंद्रह रुपये का शेयर है वो तो बहुत अच्छा डील है, बाद में मुझे मिल जाए तो मैं फिर ओपन मार्केट में भेज दूँ, तो which it which is not a bad deal. तो यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है, <clears throat> राइट्स में अप्लाई करने के लिए, राइट्स में पार्टिसिपेट करने के लिए राइट्स ENTITLEMENT होना ज़रूरी है। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हो ये R E, Swiss R E, ये नाम का जो शेयर है ये आपके डीमैट अकाउंट में होना चाहिए। तो अगर आप शेयर होल्डर नहीं हो तो बाय डिफॉल्ट ये आर ई शेयर्स आपको नहीं मिले होंगे। तो आपको क्या करना है, आपको ओपन मार्केट से आर ई शेयर्स बाई करने हैं, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि ये जो पहले कैटेगरी वाले हैं जो नहीं अप्लाई करेंगे ये बेचेंगे, तो ऑब्वियसली अगर कोई बेचता है तभी कोई खरीदता है। तो जब लोग अप्लाई नहीं करेंगे वो अपने आर ई शेयर्स मार्केट में बेच देंगे, आपको वो R E shares open market से बाई करने हैं एंड उसको आपको दो दिन वेट करना है ताकि वो आपके डीमैट अकाउंट में रिफ्लेक्ट हो जाए। जैसे ही वो रिफ्लेक्ट आपके अकाउंट में हो जाता है, सेम उसी तरह से जैसे आप आईपीओ वगैरह अप्लाई करते हो, जैसे एसबा से अप्लाई करते हो, आप जाके जितने भी आरईज आपने बाई किए हैं ओपन मार्केट से उसके अगेंस्ट में साढ़े चार रुपये पे करके आप वहाँ पे सेटल कर सकते हो। एक मोटा मोटी अगर आप समझो प्रीमियम, जैसा मैंने बताया एक दो रुपया का अगर प्रीमियम चल रहा है तो दो रुपया आपने यहाँ पे किया एंड बाकी का जो अपना जो साढ़े चार का प्रीमियम है वो आपने एस अकाउंट से पे किया। टोटल मिला के छः साढ़े छः रुपये के भाव पे आपने टेंडर किया। तो अगर आपके पास राइट्स है तो आपको शेयर्स भी मिल जाएंगे, तो साढ़े छः सात रुपये के आसपास आपको शेयर्स मिल जाएंगे, तो which is not that a bad deal.
लेकिन यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट कैच ये है दोस्तों कि अगर आप राइट्स बाई करते हो एंड आप पूरे शेयर्स अप्लाई नहीं करते हो जाके, देन वो जो राइट्स का पैसा है वो नॉन रिफंडेबल होता है। Rights is like a ticket. आप सिंपल एक कंडीशन समझ लो, आपको एक मैच देखने जाना है, आपने एक मैच का टिकट लिया काउंटर से, आप वो मैच का टिकट लेके मैच देखने जा रहे हो। अगर आपने मैच देखने नहीं गए तो वो टिकट का कोई वैल्यू नहीं है। अगर वो टिकट आप अपने पास संभाल के रखते हो आपको उसका कोई पैसा नहीं मिलेगा, क्योंकि मैच तो खत्म हो गया। तो सिंपल चीज़ यहाँ पे कि अगर आप राइट्स बाई करते हो, राइट्स के अगेंस्ट में पूरा पैसा पे करके आपको राइट्स के शेयर्स अप्लाई करने हैं। अगर आप शेयर्स अप्लाई नहीं करते हो, ये जो राइट्स के लिए आपने ओपन मार्केट में जो पैसा पे किया है वो रिफंडेबल नहीं है। पहला और दूसरा कैटेगरी में क्योंकि आप शेयर होल्डर थे, कंपनी के तरफ से आपको ऑलरेडी राइट्स दे दिया गया है, आपको उसके अगेंस्ट में जस्ट साढ़े चार रुपये पे करके आपको अपना प्रोसेस कंप्लीट करना है। लेकिन क्योंकि थर्ड कैटेगरी में आप बिलोंग करते हो, आपके पास राइट्स नहीं है, आपको ओपन मार्केट से लेना है, तो आपको ये मैंडेटरी काम करना है कि आप ओपन मार्केट से लीजिए, दो दिन वेट करिए, जब वो डीमैट अकाउंट में रिफ्लेक्ट हो जाए आप जाके एसबीआई अकाउंट से उसके अगेंस्ट में साढ़े चार रुपये पे करके आप अपना अप्लाई करिए। उसके बाद दो तीन हफ्ता वेट करिए, शेयर्स आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। फिर आप नॉर्मल जैसे ट्रेड करते हो आप कर सकते हो। सो दोस्तों ये तीन केसेस है, इसके अंडर में सारे के सारे चीज़ें कवर होते हैं। फिर भी अगर आपको लगता है कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है, आपको नहीं समझ में आया है क्या करना है, आप कितने शेयर्स आपने लिए हैं, किस डेट पे आपने बाई किए हैं, थोड़ा सा डिटेल लिखिएगा क्वेश्चन में, नहीं तो क्वेश्चन का आंसर देना थोड़ा डिफिकल्ट होता है। मैं कोशिश करूंगा रिप्लाई करूं जल्द से जल्द, क्योंकि आपको पता है मैं सारे कमेंट पढ़ता हूं, सारे कमेंट रिप्लाई भी करता हूं। कोशिश करूंगा आपके सारे क्वेरीज दूर करूं, क्योंकि चैनल का मकसद वही है कि आपको फाइनेंशियली अवेयर करें, आपके सारे इन्फॉर्मेशन आप, आपके पास रहे एंड सारे जो भी डाउट्स है वो क्लियर करें। वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर कंटेंट लॉजिकल लगा तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस करके रखें, ताकि नेक्स्ट टाइम कोई भी वीडियो मैं अपलोड करूं तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिले। आप चाहो तो मुझे सोशल मीडिया, Twitter, Telegram पे भी फॉलो कर सकते हो। Thank you so much.